Very good evening my dear friends, अगर मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है तो एक बार चैट बॉक्स में यस लिख देना ताकि आज का सेशन हम स्टार्ट कर लें। Very good evening my dear friends, अगर मेरी आवाज़ आप तक सही से पहुंच रही है तो एक बार चैट बॉक्स में रिस्पॉन्ड करना। अ, नेहा अग्रवाल कह रहे हैं कि मैनेजमेंट पेपर में टाइम मैनेजमेंट के लिए कुछ टिप्स, चलो लास्ट में डिस्कस करेंगे। हाँ, तो आपके मैसेजेस आ रहे हैं कि यस सर आपकी आवाज़ हम सुन पा रहे हैं। हाँ, तो सभी को very good evening, hi, hello, नमस्ते। काफ़ी सारे मेरे फ्रेंड्स आज मेरे साथ जुड़े हैं। और my dear friends, जैसा कि मैं आपको बताया था कि current affairs जो है एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता जा रहा है एग्जामिनेशन के लिए, कंटेम्प्रेरी टॉपिक्स, करंट से जो टॉपिक्स हैं एग्जामिनेशन में पूछे जा रहे हैं, और इसीलिए आज आपके साथ current affairs ही डिस्कस करेंगे। Paper 2 के current affairs का पार्ट 1 जो था आपके साथ अभी सैटरडे को डिस्कस किया था। जो सेकंड पार्ट है इसका कुछ और इंपॉर्टेंट current affairs आज आपके साथ डिस्कस करेंगे। मैनेजमेंट के जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनके लिए काफी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें से उन्हें देखने को मिलेंगे, क्योंकि उनका एग्जाम परसों है, थर्टीएथ को है, उनको जरूर ये वीडियो एक बार देखना चाहिए। कॉमर्स वालों के लिए तो खैर काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स निकल कर आएंगे ही। हाँ चलो, तो my dear friends आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले एक बार जल्दी से आपको हमारे कोर्सेज के बारे में बता देते हैं। तो Paper 1 जो कि जनरल पेपर है उसके लिए mini combo pack, complete combo pack, Paper 2 commerce management के लिए free snapshot notes, unit wise past papers, NTA वाले फॉर्मेट में टेस्ट सीरीज, सभी यूनिट्स का वीडियो कोर्स और सभी कोर्सेज का कॉम्बो भी आप अवेल कर सकते हैं। तो लीजिए my dear friends, बढ़ते हैं आज के पहले सवाल पे और देखते हैं कि पहले सवाल का आंसर हमें कहां से सही मिलता है। सीधा सीधा सवाल है पहला सवाल, और इससे जुड़े हुए current affairs हम आपके साथ पहले भी डिस्कस एक बार कर चुके हैं। तो सवाल है, to give protection to depositors the Reserve Bank of India has increased with effect from Feb 4 2020 the insurance cover on bank deposits from 1 lakh to dash 2 lakh, 4 lakh, 5 lakh या फिर 10 लाख। तो आपको बताना है कि जी आरबीआई ने अब हमारा जो इंश्योरेंस कवर है बैंक डिपॉजिट्स का उसे बढ़ा दिया। अगर आपको याद हो तो पहले RTM Series में आपके साथ एक सवाल डिस्कस किया था जिसमें आपसे पूछा था कि डीआईसीजीसी जो है किनके इंश्योरेंस करता है, किनके इंश्योरेंस नहीं करता, और वहां पे भी आपको ये मैंने बताया था, वहां पे भी आपको ये मैंने बताया था कि ये जो लिमिट है 1 लाख से बढ़ाकर 5 लाख जो है कर दी गई। अब हमारे 5 लाख तक के डिपॉजिट सेफ हैं। अगर बैंक डूब जाता है तो 5 लाख तक का पैसा जो बैंक में हमारा रखा हुआ है वो सेफ रहेगा, उसकी गारंटी देता है डीआईसीजीसी, जिसकी बात पहले आपसे कर चुके हैं। हाँ जी, तो आपके आंसर बिल्कुल ठीक है ऑप्शन सी के।
सौरभ कुमाई आपका आंसर यहाँ गलत है, एक बार जरूर चेक कीजिएगा इसे। बाकी सभी के आंसर्स परफेक्ट हैं। और अब बढ़ते हैं आज के दूसरे सवाल की तरफ, थोड़ा सा तेजी से चलेंगे क्योंकि आज नंबर ऑफ क्वेश्चंस 20 हैं हमारे पास। Reserve Bank of India is set to conduct the Financial Literacy Week from Feb 10 to Feb 14, 2020. The theme of the Financial Literacy Week is. तो अब ये फाइनेंशियल लिटरेसी जो वीक था रिजर्व बैंक ने कंडक्ट किया था, उसकी थीम आपसे पूछी जा रही है। ये फेब के अंदर कंडक्ट किया था आरबीआई ने। क्या थीम थी उसकी? कंज्यूमर प्रोटेक्शन, फार्मर्स, एमएसएमईज या फिर priority sector lending. Reserve Bank जो है उसका एक दायित्व बनता है, उसका कर्तव्य है कि उसे फाइनेंशियल लिटरेसी को प्रमोट करना है, फाइनेंशियल अवेयरनेस को बढ़ावा देना है। और इसी कंटेक्स्ट में फाइनेंशियल लिटरेसी वीक ऑर्गेनाइज किया था। और यहाँ पे जो थीम रखा गया था वो था micro small and medium enterprises, यानी कि एमएसएमई। एमएसएमई जो है वो थीम यहाँ पे रखा गया था, फेब के अंदर ऑर्गेनाइज किया था। थीम हमारा है एमएसएमई। और साथ ही साथ एमएसएमई एंटरप्रेन्योर्स को बढ़ावा देने के लिए आरबीआई ने एक मास मीडिया कैंपेन और भी चलाया था, वो भी यहाँ पे बताया गया। तो ये भी आप जो है माय डियर फ्रेंड्स याद रखिएगा, एमएसएमई से भी जुड़ा है और आपका आरबीआई से भी जुड़ा है, तो दोनों हमारे Commerce Management के लिए काफी रेलिवेंट है। चलो जी, अगला सवाल है, central government has raised the threshold for invoking insolvency under IBC. IBC क्या है? आईबीसी है insolvency and bankruptcy code from 1 lakh to dash, 10 lakh, 1 crore, 25 crore, 50 crore. तो यहाँ पे माय डियर फ्रेंड्स हमारी सरकार ने क्या किया? हमारी सरकार ने देखा कि कोविड नाइनटीन सिचुएशन चल रही है, हमारे बिजनेसेस जो हैं कमजोर पड़ रहे हैं, और यहाँ पे जो थ्रेशोल्ड था इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग्स को इन्वोक करने का उसे बढ़ा दिया। देखिए पहले 1 लाख तक का आपने डिफॉल्ट कर दिया तो आपके अगेंस्ट ये प्रोसीडिंग्स चालू हो जाती थी, बट सरकार ने कहा कि आजकल कंपनीज को दिक्कत है और इसीलिए इस थ्रेशोल्ड को बढ़ा देना चाहिए, और बढ़ा के इस थ्रेशोल्ड को, हाँ पायल बंगा आप हमसे क्यों पूछ रहे हैं, आप बताइए ना एमएसएमई डे कब था। एग्जामिनेशन में हम थोड़ी चलने वाले हैं आपके साथ, आपको याद रखनी है चीजें, हमें नहीं याद रखनी, तो आप याद कीजिए। चलो तो माय डियर फ्रेंड्स यहाँ पे जो थ्रेशोल्ड है इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग्स का उसे 1 लाख से बढ़ाकर 1 करोड़ कर दिया गया है, 1 लाख से बढ़ाकर 1 करोड़ कर दिया गया है, और ये चीज आपको याद रखनी है। और साथ ही साथ ये भी बोला गया कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, अ, हमारे जो कोविड नाइनटीन से जुड़े हुए लोन हैं, डेट हैं, उन्हें भी डिफॉल्ट के डेफिनेशन से हटा दिया कि उनके कारण आप इंसॉल्वेंसी ट्रिगर नहीं कर सकते। और जो फ्रेश इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग्स हैं उन्हें यहाँ पे कहा गया कि 1 साल तक हम सस्पेंड भी कर रहे हैं depending on the situation of the pandemic. तो ये कुछ बातें थी आईबीसी से जुड़ी हुई, हाँ ये भी आपको पता होनी चाहिए।
चलो हाँ कोई बात नहीं, लेट हो गए, आप क्लास में आ चुके हैं, तो जल्दी से हमारे से जुड़िए और इन सवालों के आंसर हमें दीजिए। तो चौथे सवाल पे माय डियर फ्रेंड्स आ चुके हैं, name the company which has become the first member of India's gas trading platform named Indian Gas Exchange. तो अब हमने गैस की ट्रेडिंग के लिए भी, अब शेयरों की ट्रेडिंग तो हम किया करते थे, है ना जी, शेयरों की ट्रेडिंग स्टॉक मार्केट में किया करते थे, अब हम गैस की ट्रेडिंग भी किया करेंगे और इसीलिए हमने इंडियन गैस एक्सचेंज बनाई है। और उस गैस एक्सचेंज का पहला मेंबर कौन बना है, ये आपसे सवाल है और इसका आंसर जो आपको याद रखना है वो है Manikaran power limited. Manikaran power limit, Manikaran power limited जो है आपको याद रखना है कि हमारा जो ट्रेडिंग गैस ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जिसे इंडियन एनर्जी एक्सचेंज ने फाउंड किया है, उसका पहला मेंबर बने हैं मणिकरण पावर लिमिटेड और इसे इंडियन गैस एक्सचेंज के नाम से जाना जाता है। It will be the India's first gas trading platform. तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। और अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, name the Indian state which has signed MOU with SIDBI, Small Industries Development Bank of India, and launched startup fund to promote young entrepreneurs. Madhya Pradesh, Bihar, Uttar Pradesh या फिर हरियाणा। तो कौन सी हमारी स्टेट ने सिडबी के साथ एमओयू साइन किया? देखिए सिडबी स्मॉल इंडस्ट्री से जुड़ा है और स्टार्टअप से जुड़े काफी काम करता है और इसके रिगार्डिंग एक स्टार्टअप्स को प्रमोट करने के लिए एक फंड क्रिएट किया है। कौन सी स्टेट ने ये सिडबी के साथ क्रिएट किया है, ये सवाल आपसे पूछा गया। आप बताइए, क्या बिहार स्टार्टअप्स को प्रमोट करने के लिए फंड बनाएगा, यूपी बनाएगा, हरियाणा बनाएगा या एमपी बनाएगा? देखिए आजकल जो काफी ज्यादा न्यूज में चल रहा है काम करने के लिए वो उत्तर प्रदेश ही चल रहा है, चाहे ग्राउंड वाटर एक्ट हो चाहे कुछ हो, उत्तर प्रदेश सब में आगे है। और गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश ने ही उत्तर प्रदेश स्टार्टअप फंड जो है वो बनाया है to promote entrepreneurship among the youth of the state. And हमारे जो वहां के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ जी, उन्होंने इस एमओयू को जो है यहाँ पे शुरुआत की है विद सिडबी। ठीक है जी, हाँ चलो यूपी जो है सब पे भारी है। और अगला सवाल है, name the person who has been appointed as the chairman of the advisory committee on service provider of insolvency and bankruptcy board of India. तो हमारा जो insolvency and bankruptcy board of India है, जिसे अगेन हमारे इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के अंदर बनाया गया है, उसके अंदर एक कमेटी बनाई है जी हमारे सर्विस प्रोवाइडर पे, उसका कौन चेयरमैन है? ये तो सीधा सीधा सवाल है जो कि आपको याद ही करना है। इसका आंसर मैं आपको फटाफट से बता देता हूं बिना टाइम वेस्ट किए। इसका आंसर है जी हमारे पास टीवी, टीवी मोहनदास पाई। टीवी मोहनदास पाई जो है इनके चेयरमैन है। अ, सर ये भी बता दीजिए कि ये जो हमारा insolvency and bankruptcy board of India है, ये तो हमें पता चल गया कि आईबीसी के अंदर बनाया गया है, ये सर्विस प्रोवाइडर कौन है? देखिए बोला गया कि सर्विस प्रोवाइडर के अंदर हमारे इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल आते हैं जो कि असिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं इंसॉल्वेंसी के दौरान।
इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल एजेंसीज आती हैं जो कि इन प्रोफेशनल्स को रेगुलेट करने वाली हैं, इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल एंटिटीज आती हैं और इंफॉर्मेशन यूटिलिटीज आती हैं जो कि इंसॉल्वेंसी से जुड़ी हुई इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाती हैं। तो ये कुछ हमारे सर्विस प्रोवाइडर हैं इंसॉल्वेंसी से जुड़े हुए, उन्हें रेगुलेट करने के लिए कमेटी बनाई है टीवी मोहनदास पाई की चेयरमैनशिप के अंदर। तो ये माय डियर फ्रेंड्स एक इंपॉर्टेंट current affairs का सवाल आपके साथ डिस्कस किया। हाँ चलो अगले सवाल पे चलते हैं। National Institute of Financial Management Faridabad will be renamed as Arun Jaitley National Institute of Financial Management, Sushma Swaraj National Institute of Financial Management, Manmohan Singh National Institute of Financial Management या फिर Pranab Mukherjee National Institute of Financial Management. हमारा एनआईएफएम फरीदाबाद, इसका नाम चेंज हो रहा है, अब इसका नाम चेंज हो रहा है, नाम बदल के क्या कर रहे हैं सर? ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट से जुड़ा एक नेशनल लेवल का इंस्टीट्यूशन है। हाँ जी है, पहले नेशनल इंस्टीट्यूशन था, अब इसका नाम बदल गया है। इसका नाम क्या बदल कर हो गया है वो आपसे पूछा है। हाँ बहुत इन्वेस्टमेंट होता है स्वाति जी यहाँ पे। हाँ बिल्कुल, टीवी, टीवी जी, टीवी तो याद रहेगा आपको, टीवी नहीं भूलते ये तो मुझे पता है। हाँ अरुण जेटली, बिल्कुल बहुत बढ़िया आंसर आया जी आपका। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि आंसर सही आ जाएगा और आपका आंसर सही आ भी गया यहाँ पे कि हमारा National Institute of Financial Management Faridabad का नाम चेंज करके Arun Jaitley Institute of Financial Management कर दिया गया है। आंसर आपका है ऑप्शन नंबर वन। याद रहेगा ना अरुण जेटली तो? हाँ जी सर, अरुण जेटली जी तो हमें याद रहेंगे। तो आंसर ऑप्शन वन है। लो जी, अब आगे हैं जी आठवें सवाल की तरफ, बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। Securities and Exchange Board of India SEBI has launched a mobile application SEBI Scores for. SEBI ने मोबाइल एप्लीकेशन बनाई है सेबी स्कोर्स, किसके लिए बनाई है? इन्वेस्टर्स ग्रीवेंसेस लॉन्च करने के लिए, इनसाइडर ट्रेडिंग को रोकने के लिए, नए रिटेल इन्वेस्टर्स को बढ़ावा देने के लिए, इंटर रेगुलेटरी कोऑर्डिनेशन के लिए। तो सेबी जो है माय डियर फ्रेंड्स, उसका एक प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है स्कोर्स। सर कौन सा प्लेटफॉर्म है स्कोर्स? लो आपको ले चलते हैं। हाँ जी बिल्कुल, फाइनेंशियल मिनिस्टर थे तो इसीलिए, हाँ बिल्कुल अरुण जेटली के नाम पे कर दिया। स्कोर्स प्लेटफॉर्म, चलिए खोल लेते हैं स्कोर्स प्लेटफॉर्म सेबी करके सर्च करते हैं गूगल पे, आ जाएगा हमारे पास। लो जी आ गया scores dot G O V dot in. देखिए स्कोर्स जो है सेबी का प्लेटफॉर्म है और इसकी साइट जो है हमारे पास खुल रही है और तब तक आपके आंसर भी इंतजार हम कर रहे हैं। साइट खुल चुकी है तो बताया गया देयर विल बी ओकेजन्स जब आपको कंप्लेंट फाइल करनी होगी किसी लिस्टेड कंपनी इंटरमीडियरी के अगेंस्ट जो कि सेबी के साथ रजिस्टर्ड है, और आपको अगर ऐसी कोई कंप्लेंट है तो पहले तो आप उस कंपनी उस इंटरमीडियरी को ही अप्रोच कीजिए, बट अगर आप उसके रिस्पॉन्स से सेटिस्फाइड नहीं है तो आप जो है सेबी तक अपनी कंप्लेंट लेकर जाएंगे।
और सेबी तक आप अपनी जो कंप्लेंट लेकर जाएंगे वो आप ऑनलाइन लेकर जा सकते हैं। उसके लिए सेबी ने जो पोर्टल बनाया है उसका नाम है आपका स्कोर्स पोर्टल। सर स्कोर्स की कोई फुल फॉर्म है क्या? हाँ जी my dear friends, full form है, यहाँ पे लिखिए SEBI complaints redress system. SCORES की फुल फॉर्म है सेबी कंप्लेंट्स रिड्रेस सिस्टम और इसी की मोबाइल ऐप अभी सेबी ने लॉन्च कर दी है। और इसीलिए आपका जो आंसर है यहाँ पे, अ, रोशन कुमार जी, आंसर आपका इस बार गलत हो गया। आपका जो आंसर है यहाँ पे वो है आपका option number one. Option number one Achintya Shukla, Janani Madhavan, आपके आंसर बिल्कुल ठीक है यहाँ पे। अ, त्रिनाथ साहू ने भी ए बोला था, आपका भी बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर वन आंसर है जी यहाँ पे। ठीक है जी, SEBI complaints redress system, this is SEBI SCORES. ठीक है, आ जाओ जी, आगे आ जाओ। Dash is India's national investment promotion and facilitation agency. Trade India, invest India, grow India, move India. India की नेशनल लेवल की इन्वेस्टमेंट प्रमोशन और फैसिलिटेशन एजेंसी कौन सी है वो आपको यहाँ पे बताना है। देखिए my dear friends, बहुत सीधा डायरेक्ट सवाल है, हो सकता है एग्जामिनर इस सवाल को पूछ भी ले, तो ये आपको पता होना चाहिए। और इसका आंसर आपको बता देता हूं। हाँ, इसका आंसर आपको बता देता हूं। इसका आंसर हमारे पास है इन्वेस्ट इंडिया। इन्वेस्ट इंडिया इसका हमारा यहाँ पे आंसर है। और यहाँ पे भी बताया गया कि इन्वेस्ट इंडिया ने कुछ invest India business immunity platform भी लॉन्च किया है, अ, ताकि हमारे जो बिजनेसेस हैं उन्हें कुछ अपडेट्स मिल सकें विद रिगार्ड टू कोविड नाइनटीन। अ, चलिए देखते हैं अगर हमें इसकी कोई वेबसाइट वगैरह मिलती है तो। अभी एकदम से मेरे दिमाग में आया कि नेशनल लेवल की बॉडी है तो वेबसाइट तो इसकी होगी, बिल्कुल है जी वेबसाइट इसकी, इन्वेस्ट इंडिया इसकी वेबसाइट है, इसकी वेबसाइट पे हम आ चुके हैं। हाँ, अब आपके आंसर जो हैं आ रहे हैं। अ, ट्रेड इंडिया गलत हो गया जी, Madhu Meghani ji. Invest India answer है हमारा इस सवाल का। और इन्वेस्ट इंडिया की वेबसाइट पे आया, देखिए नीचे बड़ा बड़ा लिखा है इसके नाम के नीचे national investment promotion and facilitation agency, इसके नाम के नीचे लिखा हुआ है national investment facilitation and promotion agency. और इसके बारे में साइट थोड़ी स्लो चल रही है। हाँ, इसने जो काम किए उसके बारे में इंफॉर्मेशन कुछ दी गई है यहाँ पे। इन्वेस्ट इंडिया कोविड नाइनटीन को लेकर भी, हाँ बिजनेस इम्यूनिटी प्लेटफॉर्म, यही तो आपसे सवाल पूछा था हमने कि बिजनेस इम्यूनिटी प्लेटफॉर्म किसने डेवलप किया, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सीधा सीधा आपको दिख गया यहाँ पे। और इसके अलावा ये जो काम कर रही है, न्यूज़ में रह रही है, उसके अकॉर्डिंग कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। चलिए साइट थोड़ी स्लो है तो इसको स्किप करते हैं और हमारे सवालों पे वापस आ जाते हैं। तो इन्वेस्ट इंडिया के बारे में तो हमें पता चल गया, अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ।
तो माय डियर फ्रेंड्स, सेबी ने कमेटी बनाई है on matters related to regulation and development of mutual funds. Mutual funds की डेवलपमेंट और रेगुलेशन से जुड़ी कमेटी बनाई है जी सेबी ने। उसके चेयरमैन कौन है ये आपको यहाँ पे बताना है। म्यूचुअल फंड के बारे में आप सभी जानते हैं ना? हाँ जी सर, बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर्स इकट्ठे जुड़ जाते हैं एक फंड के साथ और वो फंड जो है उनके बिहाफ पे प्रोफेशनल तरीके से पैसे लगाता है और उनको रिटर्न कमा कर देता है। और म्यूचुअल फंड्स जो हैं वो हमारे सेबी के अंदर आते हैं, सेबी इन्हें रेगुलेट करता है और इसीलिए सेबी ने कमेटी बनाई है हमारी उषा थोरट जी की चेयरमैनशिप के अंदर। ये हमारी फॉर्मर डिप्टी गवर्नर है आरबीआई की, तो कमेटी बनाई है जी म्यूचुअल फंड्स के ऊपर। ठीक है जी, हाँ चलो ठीक है, ये आपको याद रखना है। हाँ शिवानी मिश्रा जी, हम बहुत बढ़िया हैं। चलिए अगले सवाल पे आ चुके हैं सर, फिर से सेबी पे सवाल पूछ डाला आपने। हाँ जी, फिर से सेबी पे सवाल है। Who headed the panel formed by SEBI to suggest measures to strengthen enforcement of SEBI? देखिए सेबी हमारा securities and exchange board of India है, हमारी कैपिटल मार्केट को रेगुलेट करता है, स्टॉक मार्केट को रेगुलेट करता है, तो हमारे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी बन जाता है सेबी। और इससे जुड़ी हुई जो भी इवेंट्स हैं हमें पता हो तो एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से थोड़ा हमारा अपर हैंड यहाँ पे रहेगा। और सेबी अपनी इन्फोर्समेंट प्रोविजंस को मजबूत करना चाह रहा है। देखिए सेबी जो है स्ट्रिक्ट एक्शंस लेता है, अगर कोई लिस्टेड कंपनीज कुछ बुरा करती हैं, स्टॉक एक्सचेंज पे कुछ बुरा करती हैं, हमारे ब्रोकर जो इंटरमीडियरीज हैं वो कुछ गलत करते हैं, तो सेबी उनके अगेंस्ट जो है इन्फोर्समेंट एक्शन लेता है और सेबी इस इन्फोर्समेंट को और ज्यादा मजबूत कर रहा है। और इसीलिए हमारे अनिल दवे जी की चेयरमैनशिप के अंदर जो है पैनल बनाया गया था और यहाँ पे इन्होंने ये बताया कि कैसे हम अपनी इन्फोर्समेंट को और ज्यादा इंप्रूव कर सकते हैं, कि रिकवरी ऑफ मनी करना है, ये सब चीजें कैसे हम कर सकते हैं। और इन्होंने एक बहुत बड़ी रिपोर्ट 424 पेज की रिपोर्ट इन्होंने वो भी पब्लिश करवाई। ठीक है, हाँ UT Usha Thorat, UTI mutual fund भी देखता है। हाँ UT Usha Thorat, UTI mutual fund, बिल्कुल आप ऐसे याद रख सकते हैं। चलिए अगला सवाल बहुत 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 इंपॉर्टेंट और बहुत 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 करंट का सवाल है, बिल्कुल ताजा खबर है ये जिसपे सवाल ये पूछा गया है। 22 सितंबर 2020, सर अभी पिछले हफ्ते ही तो निकली 22 सितंबर 2020, लोकसभा ने 3 बिल पास किए related to labour reforms. Which of the following is not one of those bills? Industrial relation code, code on occupational safety, health and working conditions, social security code, वेजेस कोड। और सर इसका आंसर आपने सीधा सीधा डायरेक्ट मेंशन ही कर दिया, इसका आंसर मैं छुपाना भूल गया जी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपको बताना था मुझे कि लोकसभा ने अभी बहुत ही हाल ही में तीन कोड पास किए। देखिए हमारे लेबर लॉज को हम कंसोलिडेट कर रहे हैं, इतने सारे लेबर लॉज से बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहता था, अब सरकार ने कहा उन्हें कंसोलिडेट करेंगे और उनके चार लॉज हम बना देंगे। कौन कौन से बना देंगे? वेजेस कोड बनाएंगे एक तो, और वेजेस कोड तो 2019 के अंदर ही पार्लियामेंट ने पास कर दिया था। उसके अलावा रहेगा industrial relations code, code on occupational safety, health and working conditions. जब आपने काम करना है तो वर्किंग कंडीशंस अच्छी होनी चाहिए, सेफ्टी होनी चाहिए। और सोशल सिक्योरिटी कोड भी पेंशन वगैरह से जुड़ा हुआ कोड बनाया गया। देखिए इनके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन मैंने इस पीपीटी में भी इंक्लूड कर दी है, जो कि आप रिवाइज करते टाइम रेफर कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं आपको सरकार की जो ब्रीफिंग आई थी उस पर लेकर चलता हूं। हमारा जो पीआईबी है उसके ऊपर जो सरकार का प्रेस रिलीज था वो रेफर करते हैं। देखिए ये रहा, Lok Sabha passes three historic and path breaking labour codes, new labour code to envisage covering over 50 crore workers जो हैं कवर होने वाले हैं। ईएसआईसी, ईपीएफओ का सोशल सिक्योरिटी नेट वाइडन होने वाला है। एक सोशल सिक्योरिटी फंड बनाने की भी बात की गई है, 40 करोड़ का, 40 करोड़ अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स के लिए ये फंड बनाने की बात हो रही है। जो हमारे गिग वर्कर्स हैं, प्लेटफॉर्म वर्कर्स हैं, जो कि हमारे फॉर्मल सेक्टर से कहीं ना कहीं नहीं जुड़ पा रहे हैं, उनके लिए ये बनाया जा रहा है। वुमेन के लिए पे पैरिटी होने वाली है, फिक्स्ड एम्प्लॉयमेंट मिलने वाली है। अगर वर्कर्स के साथ एक्सीडेंट होता है तो 50% पेनल्टी लगाई जाएगी। Occupational safety and health board बनाया जाएगा। और यहाँ पे प्लांटेशन वर्कर्स को भी ईएसआईसी के बेनिफिट्स मिलेंगे। माइग्रेंट वर्कर्स जो हैं अक्सर कवर्ड नहीं हो पाते लॉज के अंदर, उन्हें भी यहाँ पे सिक्योरिटी की बात की गई है। Helpline to redress grievance of migrant workers, harmonious industrial relations, ये सब बातें यहाँ पे कर रखी है। Inspector to be now made as inspector cum facilitator and introduction of random web based inspection system to remove inspector Raj. देखिए पहले लेबर इंस्पेक्टर्स बहुत तंग किया करते थे हमारी बिजनेस फर्म्स को, और यहाँ पे उनका जो राज था उसे खत्म करने के लिए इंस्पेक्टर कम फैसिलिटेटर उन्हें बनाया जा रहा है। वो बिजनेस को फैसिलिटेट करेंगे, ना कि तंग करेंगे। देखिए बताया गया कि हमारे ये कोड्स हैं और इनके अंदर कौन कौन से लॉज हमारे अमलगमेट हुए हैं। तो वेज कोड के अंदर हमारे चार लॉज अमलगमेट हुए हैं, payment of wages act, minimum wages act, payment of bonus act और इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट। ये चार जो हमारे लॉ हैं ये हमारे वेजेस कोड के अंदर अमलगमेट हुए हैं। और हमारा जो इंडस्ट्रियल रिलेशन कोड है उसके अंदर हमारे पास तीन लॉ अमलगमेट हुए हैं, trade union act, industrial employment standing orders act 1946, industrial disputes act 1947 और ऑक्यूपेशनल सेफ्टी से जुड़ा कोड है उसके अंदर तेरह लॉज हैं जी। फैक्ट्री एक्ट है, माइंस एक्ट है, बहुत सारे एक्ट हैं जो कि इसके अंदर अमलगमेट हुए हैं। सोशल सिक्योरिटी कोड में आपके नाइन लॉज हैं, ईपीएफ से जुड़े हुए, ईएसआईसी से जुड़े हुए, ये सब आपके यहाँ पे आते हैं।
और इनके बारे में ब्रीफली बताया भी गया है, आप एक बार चाहें तो इसे भी रेफर कर सकते हैं। ये हमारा सरकार का प्रेस रिलीज है और बहुत ब्रीफली बातें करता है हमारे इन लेबर कोड्स के बारे में। देखिए आप सभी जानते हैं हमारे सिलेबस में इंडस्ट्रियल रिलेशंस का एक टॉपिक मेंशन्ड है जो कि हमें कवर अप करना है और उस कंटेक्स्ट में ये एक गेम चेंजर है। हमारे खुद लेबर मिनिस्टर ने कहा कि ये हमारे game changer labour welfare provisions इसके अंदर आ चुके हैं। तो इनके बारे में as a commerce as well as management student आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए। तो ये my dear friends आप एक बार जरूर रेफर कीजिएगा, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे। और अब हम बढ़ जाते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। हाँ बिल्कुल सोना गुप्ता जी, बिल्कुल आपने पढ़ा होगा, हमने आपको बताया था, क्लास में भी कवर करवाया था कि हमारी सरकार इन्हें अमलगमेट कर रही है। और पहले वेज कोड जो था पास हो चुका था, अब वेज कोड के अलावा भी अभी रिसेंटली पिछले हफ्ते ही तीन कोड जो बाकी बचते थे वो भी पास कर दिए गए। तो अब हमारे लेबर लॉज केवल चार रह गए मोटा मोटी। ये चीज आपको यहाँ पे हमें बतानी थी। तो इनके बारे में कुछ बेसिक बातें आप जरूर एक बार रेफर कीजिए, एक बार जरूर पढ़िए, कुछ बेसिक बातें यहाँ पे भी डाल दी गई हैं। हाँ पीडीएफ तो डाल ही देंगे जी टेलीग्राम पे, चिंता मत कीजिए आप, बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए। अगले सवाल का आंसर दीजिए, चिंता की क्या बात है जी। हाँ हो कोई बात नहीं, अचिंत्य आंसर रह गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है, थोड़ी बहुत चीटिंग तो चल जाती है। How many countries are granted observer status by WTO? World Trade Organization के अंदर हमारी कुछ मेंबर कंट्रीज हैं और कुछ ऑब्जर्वर कंट्रीज हैं जो कि पूरी मेंबर नहीं है बट वो ऑब्जर्वर बनी हुई है डब्ल्यूटीओ की, फ्यूचर में मेंबर बन जाएंगी। कितनी है ऐसी ऑब्जर्वर कंट्रीज? न्यूज में था हाल ही में, इसीलिए सवाल आपसे पूछा है। अगर आप न्यूज रेफर कर रहे हैं तो आपने सुना होगा कि तुर्कमेनिस्तान हमारा जो है डब्ल्यूटीओ का ऑब्जर्वर स्टेटस उसने एक्वायर कर लिया है, ऑब्जर्वर कंट्री यहाँ पे बन गया है। और उसी के साथ डब्ल्यूटीओ के अंदर अब 25 ऑब्जर्वर कंट्रीज हो गए हैं, 25 ऑब्जर्वर कंट्रीज हो चुके हैं। अब पिछले वीक के न्यूज आएगा सर, रोशन कुमार पूछ रहे हैं, हो सकता है मैनेजमेंट वालों के लिए ना पूछें बट कॉमर्स की दो शिफ्टें हैं तो दो पेपर बनाने हैं उन्हें, तो पिछले हफ्ते की न्यूज़ भी पूछ डालें तो मुझे नहीं पता, क्या पता पूछ ही डालें, तो पता होना चाहिए जी आपको। ब्रीफली पढ़ लो, ज़्यादा टाइम मत लगाओ, ब्रीफली पढ़ लो। हाँ तो डब्ल्यूटीओ के ऊपर हम आते हैं एक बार जी। तो डब्ल्यूटीओ के अंदर मेंबर्स और ऑब्जर्वर्स के अंदर अगर हम आते हैं तो लिखा है कि 164 मेंबर्स हैं जी इसके अंदर जुलाई 2016 से, ठीक है जी, 164 मेंबर्स हैं और मेंबर्स की लिस्ट आपको दे रखी है, how to join WTO, कैसे आप ज्वाइन करेंगे, और ऑब्जर्वर कंट्रीज की भी लिस्ट यहाँ पे दे रखी है। और यहाँ पे नंबर ऑफ कंट्रीज नहीं लिखा, आप काउंट कर लेना जी। जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग तो है कि 25 कंट्री के पास डब्ल्यूटीओ का ऑब्जर्वर स्टेटस है, 25 के पास है जी, 25 के पास है जी ऑब्जर्वर स्टेटस।
चलो, हाँ, थैंक यू कपिल जी, बहुत अच्छा लगा कि आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं और आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आपको हमारी कंटेंट, हमारा वीडियोस पसंद आ रही हैं तो इस वीडियो को एक बार जरूर से लाइक कीजिएगा। आपके लाइक्स ही हमें मोटिवेट करते हैं ऐसा अच्छा काम करने के लिए। देखिए, आपके लाइक्स आते रहेंगे, प्यार मिलता रहेगा, हम काम करते रहेंगे। इंसान प्यार का भी तो भूखा होता है। चलो चौदहवें सवाल पे आ चुके हैं। फोर्टीन्थ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है जी। Dash is a unique initiative of government e market place and Deen Dayal Antyodaya Yojana, national rural livelihood mission, ministry of rural development. तो गवर्नमेंट की ई मार्केट प्लेस, गवर्नमेंट की ई मार्केट प्लेस का इनिशिएटिव कौन सा है इनमें से, ये आपसे पूछा गया है। देखिए सीधा सीधा याद रखना है जी आपको, सारस कलेक्शन जो है वो इनिशिएटिव है हमारी गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस का और हमारी ये दीनदयाल अंत्योदय योजना का, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंदर आती है। सर क्या करने वाले हैं इस इनिशिएटिव के अंदर? तो इस इनिशिएटिव के अंदर हमारे रूरल सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, देखिए रूरल एरियाज में लोग इकट्ठे हो जाते हैं, मिलजुल कर कुछ काम करते हैं, वो कुछ डेली यूटिलिटी प्रोडक्ट्स बना लेते हैं, रोजमर्रा की चीजें बना लेते हैं, उन सभी को मार्केट करने के लिए ये इनिशिएटिव जो है चलाया है। तो ये आपको माय डियर फ्रेंड्स याद रखना है, सारस कलेक्शन इस इनिशिएटिव का नाम है। बहुत बढ़िया शोभित सागर जी, हाँ बिल्कुल रोशन कुमार 25वीं तुर्कमेनिस्तान है जी। हाँ फोर्टीन्थ का आंसर हमारा सारस कलेक्शन है। चलिए अगले सवाल का आंसर तो बताइए, अगले सवाल का आंसर तो बताइए जी। Dash has launched one stop knowledge portal named as MSME Saksham in association with Trans Union CIBIL. तो हमारे सिबिल के साथ किसने मिलके एमएसएमई सक्षम पोर्टल लॉन्च किया है? आपसे पहले भी अभी इस ऑर्गेनाइजेशन की ब्रीफली चर्चा हुई है, क्वेश्चन में इसका नाम ऑलरेडी आ चुका है। सर फिर तो इसका आंसर हम आसानी से गेस कर सकते हैं, इस, इसका आंसर फिर तो आसानी से गेस कर सकते हैं। निर्मल सिंह, थर्टीएथ को पेपर है मैनेजमेंट वालों का, अगर आप मैनेजमेंट से दे रहे हैं तो आपका पेपर थर्टीएथ को है, आपके एडमिट कार्ड आ चुके हैं, आप एक बार जरूर चेक कीजिए एनटीए की वेबसाइट पे अगर आपने नहीं किया। बहुत बढ़िया कपिल सूर्यवंशी जी, बहुत अच्छा लगा आपकी बातों को सुनकर कि आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है और आप अपने स्टूडेंट्स को भी रेफर करते हैं। हाँ जी, इसका आंसर है जी सिडबी। सिडबी का नाम आया नहीं था पहले अभी, जब आपको बता रहे थे कि स्मॉल इंडस्ट्रीज के लिए स्टार्टअप फंड, कुछ ऐसी बातें आपसे करी थी। और सिडबी जो है इसने one stop knowledge portal launch किया है जिसका नाम है MSME Saksham in association with Trans Union CIBIL. तो सिडबी के ऊपर तो सवाल बहुत बार पूछे गए हैं, आप सभी जानते हैं सिडबी कितना इंपॉर्टेंट है और इसके बारे में आपको पता होना चाहिए।
हाँ जी, चलो बी और डी में कंफर्म हो गया, बी आंसर है जी। अगले सवाल पे आ चुके हैं, सोलवां सवाल आपकी स्क्रीन पे है। सोलवां सवाल आपकी स्क्रीन पे है। Union minister for environment for women and child development and member of parliament from Amethi Smriti Irani ji ने तीन वेलफेयर स्कीम्स वुमेन के लिए लॉन्च करी गोवा के अंदर। इनमें से कौन सी स्कीम जो है वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट करने के लिए लॉन्च की गई है? यशस्विनी स्कीम, स्वास्थ्य सहायक प्रोजेक्ट, युक्ति स्कीम, प्रज्ञता स्कीम। देखिए यहाँ पे वुमेन वेलफेयर के लिए तीन स्कीम्स सरकार लेकर आई है और एक स्कीम जो है उनमें से वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप से जुड़ी है और जो स्कीम वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप से जुड़ी है उसका नाम है हमारे पास यशस्विनी स्कीम। यूपी वाला, यूपी वाला नहीं, स्टार्टअप फंड, हाँ बिल्कुल स्टार्टअप फंड, हाँ बिल्कुल वही वही सवाल आप कह रहे हैं शायद, हाँ वो यूपी वाला स्टार्टअप फंड वाला, उसके अंदर भी हमारे पास सिडबी आया तो था। चलो तो इस सवाल का आंसर मैं आपको बता देता हूं कि इस सवाल का आंसर हमारे पास है यशस्विनी स्कीम, यशस्विनी स्कीम। ठीक है जी, ये स्कीम वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप के लिए है। टोटल तीन स्कीम्स थी, बाकी हमारे लिए इतनी ज्यादा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। ब्रेस्ट कैंसर के लिए और स्वास्थ्य सहायक के लिए इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मेन वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप वाली हमें पता होनी चाहिए जिसका नाम है यशस्विनी स्कीम। ठीक है जी, चलो ठीक है ना, यशस्वी होता तो लड़का होता, यशस्विनी है तो ये लड़की है और लड़कियों के लिए स्कीम है एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने के लिए। हाँ जी सर, अब याद रखेंगे, नहीं भूलेंगे इसको। और अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। Which among the following countries emerged as the largest recipient of foreign remittances in financial year 20? India, China, UAE, US. ये सवाल उसी पे बेस्ड है। बैलेंस ऑफ पेमेंट आपको पढ़ाते हैं तो हम बताते नहीं है जी कि यहाँ पे ट्रांसफर पेमेंट्स आ रही हैं आपकी, आपकी फॉरेन रेमिटेंसेज आ रही हैं, जो बाहर से आपको पैसे भेजे गए हैं वो यहाँ पे बैलेंस ऑफ पेमेंट के अंदर आते हैं। तो वहीं से जुड़ा सवाल है कि इनमें से कौन सी कंट्री को बाहर से सबसे ज्यादा रेमिटेंसेज आई हैं? क्या इंडिया है, चाइना है, यूएस है, यूएई है? हाँ बिल्कुल आंसर्स आपके आने शुरू हुए हैं और आंसर्स आपके बिल्कुल सही आ रहे हैं। शोभित सागर कह रहे हैं option one, option one answer आपका बिल्कुल सही है जी यहाँ पर। बाकी डी कह रहे हैं, डी पायल और सोनिया डी कह रहे हैं, डी आंसर गलत है जी। इसका आंसर है ऑप्शन वन इंडिया। वर्ल्ड के अंदर सबसे ज्यादा जो रेमिटेंसेस मिलते हैं, मॉनेटरी ट्रांसफर्स आते हैं, बाहर काम करने वाले लोग इंडिया में पैसा भेजते हैं, वो सबसे ज्यादा हमारे पास इंडिया के अंदर ही आते हैं। तो इंडिया के आप जानते हैं कि इंडिया की जो लोग हैं, पॉपुलेशन है, पूरे वर्ल्ड में कहाँ कहाँ बहुत जगह पे फैल रखी है और वो बाहर काम करते हैं, यहाँ पे अपने घर वालों को पैसे भेजा करते हैं और सबसे ज़्यादा बाहर से पैसे हमारे इंडिया को ही मिलते हैं। हाँ, चाइना नहीं हो सकता, चाइना भी बिल्कुल India followed by China, Roshan Kumar कह रहे हैं। चाइना के भी काफी लोग बाहर करते हैं काम, बट इंडिया टॉप पे आता है।
चलो फिर से इंटरनेशनल बिजनेस से जुड़ा सवाल पूछ रहे हैं आपसे। Name the state which ranked top in overall ranking in Export Preparedness Index 2020 released by Niti Aayog in partnership with Institute of Competitiveness. देखिए एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स नीति आयोग लेकर आई है और उसमें बताया गया कि हमारी स्टेट्स कितनी ज्यादा प्रिपेयर्ड हैं एक्सपोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए। कौन सी स्टेट ने यहाँ पे पहला रैंक प्राप्त किया है, वो सवाल आपसे पूछा गया है। कौन सी स्टेट है जो यहाँ पे फर्स्ट आ चुकी है, वो आपसे पूछा जा रहा है। हाँ, रोशन कुमार जी और कुछ और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बता रहे हैं कि इंडिया की सेकंड ग्रीन बॉन्ड मार्केट है आफ्टर चाइना। और यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि मेरे पास अभी जितने लोग वॉच कर रहे हैं उससे कम मेरे पास लाइक्स हैं, तो आपके लाइक्स क्यों इतने कम है जी, बताइए मुझे। आपके लाइक्स आने चाहिए पूरे पूरे, तभी मजा आता है पढ़ाने का। आपके साथ 10 की बजाय 20 सवाल डिस्कस कर रहे हैं, current affairs पे मेहनत करके कंटेंट ढूंढ के लेकर आ रहे हैं, तो आपके लाइक्स तो यहाँ पे डेफिनेटली बनते हैं। आ, आंसर आ रहा है गुजरात का और बिल्कुल सही आंसर है। पूजा, स्वाति, नेहा, रश्मि, अनिल, मधु, नताशा, सोना, सबका आंसर बिल्कुल सही है जी। यहाँ पर गुजरात जो है उसी ने बाजी मारी है एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स के अंदर। Top performing state in the category of coastal state and also top the overall ranking. तो यहाँ पे मैंने पहले से आपके लिए कुछ मेहनत करके साइट, अ, हमारी प्रेस रिलीज खोली थी, जो प्रेस रिलीज इसका इशू हुआ था, और एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स जो है नीति आयोग लेकर आया है along with Institute of Competitiveness. चार पिलर्स पे बेस्ड है, policy, business ecosystem, export ecosystem and export performance, और 11 सब पिलर्स भी हैं जी। और यहाँ पे इसके बारे में बताया जा रहा है कि हमारी स्टेट गवर्नमेंट्स को बेंचमार्क करेगा, रीजनल परफॉर्मेंस उनकी देखेगा। मोस्ट परफॉर्मिंग जो स्टेट्स हैं उसके अंदर गुजरात, महाराष्ट्र और तमिलनाडु हैं जो टॉप 3 के रैंक पे आती हैं, ये बताया गया जी यहाँ पर। इसके पिलर्स जो मैंने आपको बताया, policy, business ecosystem, export ecosystem और एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस है। तो ये सब बातें आ रही हैं जी। हाँ बिल्कुल निहारिका, लाइक सबको करना है, बिल्कुल लाइक्स होएँगे तभी मजा आएगा। हाँ चलो बहुत बढ़िया जी। हाँ थैंक यू थसनी हुसैन जी। गुजरात है जी, उड़ीसा नहीं है। अगले सवाल का आंसर दीजिए अब। कौन सी वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन ने पॉलिसी ट्रैकर लॉन्च किया है to track the policies of the government to combat COVID nineteen pandemic? Options हैं OECD, Organisation for Economic Cooperation and Development, Commonwealth, World Health Organization, International Monetary Fund IMF. कौन सी वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन ने ये पॉलिसी ट्रैकर लॉन्च किया है ताकि जो हमारी सरकार पॉलिसीज लेकर आ रही है वर्ल्ड में कोविड नाइनटीन से जूझने के लिए, लड़ने के लिए, उसको ट्रैक किया जा सके?
हाँ जी, तो my dear friends, हमारा जो यहाँ पे इंस्टीट्यूट लेकर आया है पॉलिसी ट्रैकर, उसका नाम है हमारे पास, उसका नाम हमारे पास है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। के आंसर दे रहे हो आप सर, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का सवाल क्यों पूछेंगे हमसे Paper 2 Commerce Management के अंदर, कहाँ से पूछ लेंगे हम? My dear friends, इसका आंसर मेरे पास है आईएमएफ। देखिए, international monetary fund IMF, policy responses to COVID nineteen, policy tracker, जो भी हमारी वर्ल्ड की कंट्रीज हैं सबकी कोविड नाइनटीन से जुड़ी सभी पॉलिसीज यहाँ पे आ रही हैं। इसके अंदर क्या वो पॉलिसी आ रही है कि किसकी इंजेक्शन बन गई, ये सब पॉलिसीज आ रही हैं? नहीं, इसके अंदर मेनली हमारी इकोनॉमिक रिस्पॉन्सेज आ रहे हैं। इकोनॉमिक रिस्पॉन्सेज जो कि गवर्नमेंट ले रही हैं वो आपके इसके अंदर आ रहे हैं। ए से लेकर जेड तक काफी सारी कंट्रीज हैं इसके अंदर। सर हमें तो आप इंडिया पे ले चलो, लो आई दबाते हैं, आइसलैंड आ गया, इससे अगला है हमारा इंडिया। तो इंडिया के अंदर कुछ बेसिक बातें बताई गई और फिर इकोनॉमी के बारे में बातें बताई गई कि इंडिया इकोनॉमी बंद कर दी गई थी, फिर वापस से चालू की गई, कैसे हमने कंटेनमेंट जोन्स बनाई और कैसे हमने फिस्कल सपोर्ट दिया, क्या मेजर्स लिए हमने इसके अंदर, वो सभी बातें आई। ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं कि क्या-क्या रिलीफ्स थोड़े बहुत दिए हमने, और ये C R R, R B I ने जो काम किया, सी आर आर के अंदर कुछ कटौती करी, वो सब बातें लिखी गई हैं। रेपो, रिवर्स रेपो को काम किया, ये सब बातें लिखी हुई हैं यहाँ पे। हम्म, देखो काफी कुछ बातें लिखी गई हैं। वेज एंड मीन्स एडवांसेस, इसकी बात भी आपसे करी थी, आपको याद होगा। देखो बहुत सारी चीजें लिखी गई हैं। और यहाँ पे देखिए एफडीआई पॉलिसी के अंदर चेंज आया, आपको याद होगा लास्ट क्लास में डिस्कस किया था कि इंडिया ने एफडीआई पॉलिसी चेंज की कि हमारे पास जो एंटिटी हमारी इंडिया के साथ लैंड बॉर्डर शेयर करती है उसे इंडिया में इन्वेस्ट करना है तो गवर्नमेंट अप्रूवल के बाद ही इन, इन्वेस्ट कर सकती है। तो ये सब बातें आपकी यहाँ पे लिखी गई हैं। तो बहुत सी इंपॉर्टेंट current affairs की बातें यहाँ पे भी लिखी गई हैं। तो इसीलिए इसका आंसर यहाँ पे बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर 4 आईएमएफ। हाँ, पायल बंगा कह रहे हैं कि इसका काम है कैपेसिटी असिस्टेंस एंड सर्वेलेंस। बिल्कुल इसका काम है देखना कि हमारी कंट्रीज जो हैं उनकी इकोनॉमिक सिचुएशन ठीक है या नहीं है। तो बिल्कुल आंसर आईएमएफ ही आएगा। अगर आप बाकी देखेंगे तो बाकी ऑप्शन आप आसानी से मेरे ख्याल से तो एलिमिनेट कर सकते थे। डब्ल्यू एच ओ में कंफ्यूज हो गए कोई बात नहीं, पर एग्जामिनेशन में अब याद रखना कि आईएमएफ जो है वो इससे जुड़ा है। हो सकता है एग्जामिनर आपको आईएमएफ के साथ वर्ल्ड बैंक दे दे, डब्ल्यूटीओ दे दे, तो वहां पे कंफ्यूज मत होना, आप आईएमएफ ही अपना आंसर मार्क करके आना। हाँ चलो जी, अगला सवाल है जी waterfall mechanism. Sir waterfall कहां से आ गया अब? Often seen in the news recently is associated with which of the following? Code on wages, GST, IBC, Real Estate Regulation and Development Act. Waterfall mechanism इनमें से किसके साथ जुड़ा है, यह सवाल आपसे पूछा जा रहा है।
हाँ, एफडीए पॉलिसी में जो बदलाव आया ना जी, उसकी बात कर रहा हूं मैं। एफडीए पॉलिसी में बदलाव आया है, आपके साथ लास्ट क्लास में डिस्कस भी किया था कि जो कंट्रीज हमारे साथ लैंड बॉर्डर जिनका लगता है, उनको अगर भारत में इन्वेस्ट करना है तो पहले सरकार की परमिशन लेनी होगी, ऑटोमेटिक रूट से इन्वेस्ट नहीं कर सकते। आपको याद होगा कि आप सभी ने मुझे बताया था कि एचडीएफसी बैंक के अंदर चाइना ने इनडायरेक्टली स्टेक खरीद लिया था, तो सरकार को ऐसा कुछ करना पड़ा। तो ये है जी यहाँ पर आंसर्स आपके आ रहे हैं ऑप्शन नंबर सी के। तो ऑप्शन नंबर सी के आंसर आपके बहुत बढ़िया है जी, बिल्कुल सही है। हमारा इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड का जो है वाटरफॉल मैकेनिज्म से डील करता है। सर क्या है ये वाटरफॉल मैकेनिज्म? देखिए वाटरफॉल जैसे ऐसे वाटरफॉल होता है सर, ये लाल सा वाटरफॉल कब से होने लग गया, कोई दिक्कत नहीं है, आप मान लीजिए पानी ही है, तो ऐसे वाटरफॉल नीचे गिरता है ना, तो कहा गया ऐसे ही हम अपनी पेमेंट्स करते हैं। अगर हम कोई किसी कंपनी को इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर दिया है और उस कंपनी से जिन लोगों ने पैसे लेने हैं वो लाइन में लग जाते हैं। एक कंपनी है हमारी जो कि इंसॉल्वेंट हो गई, दिवालिया निकल गया, उससे जो भी लोगों ने पैसे लेने हैं वो लाइन में लग जाते हैं। उस लाइन में सबसे पहले कौन लोग होते हैं? वो हमारे होते हैं सिक्योर्ड फाइनेंशियल क्रेडिटर्स, जिन्होंने सिक्योरिटी पे पैसे दिए थे, तो वो हमारे सबसे ऊपर हैं वाटरफॉल के। और सबसे नीचे कौन रह जाते हैं, जिनके ऊपर केवल छींटे ही गिरते हैं पानी के, जिनको पूरा कुछ नहीं मिल पाता, वो हमारे हैं अनसिक्योर्ड फाइनेंशियल क्रेडिटर्स, जिन्होंने कोई सिक्योरिटी नहीं रखी थी, तो ऐसे लोग सबसे पीछे रह जाते हैं और इसीलिए इसे वाटरफॉल मैकेनिज्म का नाम यहाँ पे दिया जाता है। टॉप मोस्ट प्रायोरिटी किसको मिलती है? आपकी लिक्विडेशन के खर्चे को मिलती है, वर्कर्स के खर्चे को मिलती है यहाँ पे। तो ये सब कुछ बातें आपकी यहाँ से जुड़ी हुई हैं और वाटरफॉल मैकेनिज्म जो है आपका इसी कंटेक्स्ट में इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड से जुड़ा है, कंपनी लिक्विडेशन से जुड़ा है। तो माय डियर फ्रेंड्स, ये था आज का डिस्कशन आपके साथ, और अगर आपको ये डिस्कशन पसंद आया है, आपने कुछ नई बातें सीखी हैं, तो प्लीज माय डियर फ्रेंड्स इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे साथ रेगुलर जुड़े रहने के लिए, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। कोई क्वेरी है तो मेल कीजिए, कॉल या फिर व्हाट्सएप कीजिए। हमारे कोर्सेज के लिए आप हमारी साइट भी विजिट कर सकते हैं और हमारी फ्री लर्निंग ऐप भी गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको आज का डिस्कशन बहुत पसंद आया, कुछ नई चीजें, बहुत सारी नई चीजें मैं तो बोलूंगा आपको सीखने को मिली होंगी, और यही उम्मीद है कि एग्जामिनेशन में ये चीजें आपकी काम आ जाएं तो बहुत मजा आ जाएगा, बहुत मजा आ जाएगा कि आप कहें कि हमें सर ने पढ़ाया था ये ऐसा वीडियो के अंदर और ये सवाल आ गया, तो बहुत मजा आ जाएगा। बहुत मेहनत करके आपके लिए सवाल ढूंढे हैं। चलो पायल बंगा कह रहे हैं इंटरेस्टिंग वन, बिल्कुल इंटरेस्टिंग है जी। हाँ बिल्कुल किया होगा सोना गुप्ता जी पहले। स्वाति दुबे कह रहे हैं हमें छींटे मिलते हैं। हाँ most welcome Monica, Swati, grade up classes, Bhavya, Rashmi, Niharika, Sumit, Natasha, Madhu, Payal, Varsha.
बिल्कुल जी, आपके साथ हम भी पूरी मेहनत कर रहे हैं, डेली आपके साथ कुछ ना कुछ चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं रेगुलर बेसिस पे। रोशन कुमार कह रहे हैं परसों एग्जाम है, लग रहा है सब भूल गए। देखिए कोई दिक्कत की बात नहीं है, ऐसा लगता है एग्जामिनेशन से पहले कि सब कुछ भूल गए। मैनेजमेंट वालों का परसों एग्जाम है, देखिए बिल्कुल चिंता की बात नहीं है, बिल्कुल डरने की बात नहीं है। हमें हमेशा लास्ट मोमेंट पे एंग्जाइटी होती है, नर्वसनेस होती है, टेंशन होती है, वो बिल्कुल नॉर्मल है और आपको होनी भी चाहिए। तो माय डियर फ्रेंड्स, बट आपको इस एंग्जाइटी को आपके पेपर की अटेम्प्ट को खराब नहीं होने देना। आपको जो एग्जामिनेशन देना है कूल माइंड से देना है, तो बिल्कुल पहले कुछ पढ़ाई मत कीजिए, कूल माइंड से एग्जामिनेशन हॉल में जाइए, क्वेश्चन को पूरा ध्यान से पढ़ के फिर ही अपना आंसर मार्क कीजिए। अक्सर क्या होता है एग्जामिनेशन हॉल के अंदर हम गलत कर देते हैं, घर आके वही सवाल हम दोबारा से अटेम्प्ट करते हैं, हमारा दोस्त हमसे पूछता है तो हम कहते हैं कि हमने ये गलत कैसे मार्क कर दिया, हमें तो ये पता था। गलत इसीलिए मार्क कर दिया क्योंकि आप हंड्रेड परसेंट आपका दिमाग एग्जामिनेशन हॉल में प्रेजेंट नहीं था, आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो गए, आप रात को सोए नहीं थे, आप फ्रेश फील नहीं कर रहे थे और आपने जल्दबाजी में गलतियां कर दी। तो ये गलतियां माय डियर फ्रेंड्स आपको नहीं करनी है। कूल माइंड से एग्जामिनेशन आपको देना है। थोड़ी बहुत एंग्जाइटी नॉर्मल है, आने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। मेडिटेशन कीजिए, एक्सरसाइज कीजिए, आप जो है स्टेबल हो जाएंगे, काम हो जाएंगे, वही ज़रूरी है आज के टाइम पे। हाँ बिल्कुल याद आ जाएगा, हाँ कोई दिक्कत नहीं है। रमनदीप भी कह रहे हैं I am worried. देखिए थोड़ी बहुत चिंता तो होगी, आपके कैरियर से जुड़ा एग्जामिनेशन है, आपका फ्यूचर बनाने वाला एग्जामिनेशन है, बट कोई दिक्कत नहीं है जी। आपने मेहनत करी है तो फल आपको अवश्य मिलेगा। एग्जामिनेशन का डे बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको अपने आप को काम रखना है, कूल रखना है, तभी आप अपना हंड्रेड परसेंट दे पाएंगे। अगर आप रात भर सोएंगे नहीं, स्ट्रेस रहेंगे, तो एग्जामिनेशन में कहाँ तीन घंटों में आप अपना हंड्रेड परसेंट दे पाएंगे, आपका दिमाग जो है ठीक से नहीं चलेगा। हाँ thank you Pankaj, Rishikesh, Sona Gupta ji most welcome, thank you Niharika, most welcome Pooja, Bharti, Anil, Nidhi. हाँ बिल्कुल सभी को ऑल द बेस्ट, मैनेजमेंट वालों को सभी को all the very best. Practical questions पे माधवी जी पहले ले चुके हैं कुछ सेशन, आपको हमारे यूट्यूब के वीडियो लिस्ट में मिल जाएंगे, वो लाइव सेशंस हमने लिए हैं। फिर भी आप कह रहे हैं तो दोबारा से कुछ ऐसा शेड्यूल कर सकते हैं, कर लेंगे। हाँ बिल्कुल जी, हाँ चिंता मत कीजिए।
हाँ, जितना ज़्यादा आप टेंशन लेंगे उतने ज़्यादा और टेंशन होती रहेगी। थोड़ा सा अपने माइंड को कूल रखिए। देखिए ये जो अब बहुत कम समय आपके पास है मैनेजमेंट वालों के लिए, कॉमर्स वालों को नहीं करना ऐसा। मैनेजमेंट वालों को क्या करना चाहिए, अब अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स कर लेना चाहिए। कुछ अपना जो चीज़ आपको रिलैक्स करती है थोड़ा सा टाइम उसमें इन्वेस्ट कर लो। अगर आपको कुछ टीवी सीरीज देख के, कपिल शर्मा के शो देख के, कुछ भी देख के आपको थोड़ा सा लाइट फील होता है, आप थोड़ा सा टाइम उसमें भी इन्वेस्ट कर सकते हो अपने आप को लाइट फील कराने के लिए। हाँ, नेहा अग्रवाल कह रहे हैं कि टाइम मैनेजमेंट टिप्स बताइए मैनेजमेंट पेपर के लिए। देखिए टाइम मैनेजमेंट टिप्स तो यही है कि एक सवाल पे बहुत ज़्यादा समय नहीं लगाना। अक्सर हम क्या करते हैं कि पहले के जो शुरू में हम अटेम्प्ट करना स्टार्ट करते हैं तो शुरू के सवालों पे बहुत ज़्यादा समय लगा देते हैं और वहाँ पे पहले एक घंटे के अंदर हमारे बहुत ही कम सवाल अटेम्प्ट हो पाते हैं और फिर एकदम हम क्या करते हैं, स्ट्रेस हो जाते हैं, हड़बड़ी में अगले सवाल अटेम्प्ट करते हैं और उससे अगले सवालों में हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाते, गलतियां कर देते हैं जल्दबाजी में। तो आपको क्या करना है जी, आपको किसी एक सवाल पे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाना। जिस पोर्शन में आप सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल हैं आप कोशिश कीजिए कि उस पोर्शन से अपना एग्जामिनेशन अटेम्प्ट करना स्टार्ट कीजिए, चाहे वो Paper 1 है चाहे वो Paper 2 है। जैसे अगर आपको लगता है कि कॉम्प्रीहेंशन जो है मुझे बहुत बड़ा लगता है पढ़ने में, मेरा बहुत टाइम वेस्ट हो जाता है, तो आप उसे थोड़ा सा बाद में कर सकते हैं। ऐसे सवाल जो कि बहुत कम समय में आपके काफ़ी सारे हो जाते हैं उन्हें शुरू में करिए, उससे आपके अंदर कॉन्फिडेंस बनेगा कि इतने सारे सवाल मैंने शुरू में ऑलरेडी कर डाले हैं और आप कॉन्फिडेंट रह के अगले सवालों को अटेम्प्ट करेंगे तो डेफिनेटली my dear friends आप जो है दिमाग लगाकर उनका आंसर भी निकाल लेंगे। नहीं भी आता है तो भी एक बहुत अच्छा गेस आप लगा लेंगे। सारी चीज़ें नहीं आती होती भाई सबको, मुझे भी सारी चीज़ें नहीं आती, सारी चीज़ें याद नहीं रहती, बट सवाल को देख के एक गेस लगाना वो भी एक आर्ट है और वो तभी आप लगा सकते हैं अगर आप कॉन्फिडेंट तरीके से कूल माइंड से एग्जाम को देंगे। स्ट्रेस होके देंगे तो नहीं कर पाएंगे। हाँ, प्रैक्टिस तो उसके प्रैक्टिस स्किप नहीं करनी है जी, प्रैक्टिस कॉमर्स वालों को तो डेफिनेटली करनी है। देखिए एक फुल मॉक तो आपको जरूर लगाना चाहिए, एक फुल मॉक तो फ्रीली आप हमारी वेबसाइट पर जाके लगा सकते हो। अगर आप वो एक फुल मॉक लगा लोगे जिसमें Paper 1 और Paper 2 आप दोनों अटेम्प्ट कर रहे हो ना, उससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। बिल्कुल एनटीए वाले पैटर्न के अंदर है, फ्री फुल मॉक है हमारी साइट के ऊपर, आप उसे जरूर अटेम्प्ट कीजिए। आपको पता चलेगा कि कैसे आप एग्जामिनेशन को एक्चुअल में फेस करने वाले हैं, कैसा आपका अटेम्प्ट रहने वाला है। ऐसा ना हो कि पहली बार आप जाके कंप्यूटर पे टेस्ट दे रहे हो एग्जामिनेशन के अंदर, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप फ्री मॉक तो डेफिनेटली लगाइए, फ्री मॉक आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना। फ्री में चीज मिल रही है तो उसे तो आपको जरूर अवेल करना है। हाँ, मोस्ट welcome Madhavi, Thasni Hussain ji. हाँ बिल्कुल निहारिका, प्रेजेंस ऑफ माइंड तभी रहेगी अगर कूल माइंड से एग्जाम देंगे। चलो बहुत बातें हो गई, अब अब इस सेशन को फिलहाल हम एंड करते हैं। तो my dear friends मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, all the best, पढ़ाई करते रहिए।